मनीषा की ज़िंदगी नरक बना के रख दिया है और Apsara mom बोलती हैं कि मैं अपनी बहू के लिए आई हूँ, अपनी बहू के लिए आई हूँ। बहू तो बिल्कुल फिट एंड फाइन है, इसकी जो मानसिक स्थिति है ना, उसके पीछे का कारण कोई और नहीं, आपका बेटा है। तो आप अपने बेटे के लिए यहाँ पे रुकी हैं क्योंकि आपका बेटा कभी कुछ सोचता है, कभी कुछ सोचता है। यहाँ पे अपनी रोते हुए बहू को अकेला घर में छोड़कर और अपने माइंड को फ्रेश करने के लिए मोहाली पहुँचा हुआ है। एक तरफ जगत दीदी एरोप्लेन से वीडियो डाल रही है, इतना खुश हो होकर, जो कि एक दिन पहले ही जगत दीदी इतना डिप्रेशन में थी। एक दिन पहले लोग बोल रहे थे कि जगत दीदी अपनी अवस्था में नहीं है, ऐसी हालत में है कि वो कुछ भी डिसीजन ले रही है, कुछ भी कर लेगी, अपने आप को नुकसान पहुंचा लेगी, बाल नोच रही है और इतना रोई है, इतना रोई है कि इसका आँख सूजा हुआ है। मगर यहीं पे जगत दीदी जो है ए, एक तरफ एरोप्लेन से वीडियो डाल रही है, एक तरफ जगत भैया जो है मोहाली में मॉल से वीडियो डाल रहे हैं कि मूवी देखने के लिए गया हूँ। जिस बंदे का दिमाग सटका हुआ रहेगा, जिस बंदे का दिमाग सही ठिकाने पे नहीं रहेगा, कभी पल भर में बोलता है कि मैं पागल हूँ, पल भर में बोलता है कि मैं क्या बोल रहा हूँ मुझे याद नहीं है, फिर कम्युनिटी डालता है, कम्युनिटी डिलीट करता है। हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Aditya and Ajay vlog channel पे। नए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, जगत दीदी और सचिन एक दूसरे से मिलने के लिए पहुंचे हुए हैं। यहाँ पे मैं आपको प्रूफ के तौर पे बताऊंगी कि सचिन कल लाइव में गया, लाइव आया था तो बोल रहा था चालीस रुपए का सुपर स्टिकर की बात कंफर्म किया था कि ये मैं नहीं हूँ। ठीक है, चलो भाई कुछ देर के लिए मान लेता हूँ कि ये मैं नहीं हूँ, मगर मोहाली पहुंचा है, मोहाली में बोल रहा है कि मैं अपना माइंड को फ्रेश करने के लिए यहाँ पे आया हूँ, अकेले आया हूँ। एक तो दो साल से अपनी पत्नी को इस कदर धोखा दिया है, इतना धोखा दिया है कि वो बेचारी अपनी अवस्था में ही नहीं है। डर लगता है मनीषा की ऐसी हालत देख के कि कहीं वो गलत कदम ना उठा ले। मनीषा के पेरेंट्स का आर्थिक आर्थिक स्थिति इतना स्ट्रांग नहीं है कि मनीषा को अपने घर पे लेके जा सकें और अपनी बेटी का बोझ सह सके। वैसे मनीषा जो है ना बहुत टैलेंटेड है, वो किसी के भी घर में जाएगी ना चार चांद लगा देगी और वो पैसे की मोहताज नहीं है। सब कुछ रिश्तेदारी, सास का प्यार मिल रहा है, ससुर का प्यार मिल रहा है, देवर का प्यार मिल रहा है, देवरानी का प्यार मिल रहा है, एक लड़की को अपने माँ बाप भाई सबका प्यार मिल रहा है, मगर उसका प्यार की जरूरत नहीं है। वो सब प्यार बाद में एक लड़की को जरूरत पड़ती है। जब शादी हो जाती है ना तो सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंस उसका पति का प्यार होता है। अगर पति का प्यार मिले ना तो वो लड़की नमक रोटी भी खा के बहुत ही सुंदर से रह सकती है, अपने आप को चमकता चेहरा दिखा सकती है। मगर यहीं पे इसको पैसे से पूरा डुबो दो, इतना इसको सुख दो और उसका पति को प्यार ही ना मिले ना तो वो लड़की का लाइफ ही बर्बाद है। यहाँ पे लप्पू टुचिन बोल रहा है कि मैं मोहाली आया हूँ मूवी देखने के लिए अकेले। क्यों भाई? सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा ही मूड खराब है, तुम्हारे वजह से पूरे घर में मातम फैला के रख दिया, पूरे फैमिली को तबाह करके रख दिया है, पूरा अपना खानदान का नाम डुबो के रख दिया है, और सिर्फ अकेले तेरा ही मूड खराब है, तेरी पत्नी को खराब नहीं है। एक पत्नी जो है दो साल से कंटिन्यू रो रही है, उसका इतना मतलब ज्यादा दिमागी हालत खराब होते जा रहा है। बस दो, दो, दो साल के प्यार में वो सात फेरा, चार साल का प्यार तुम भूल गया, तुम्हें शर्म नहीं आता? दो, दोस्तों बहुत सारे लोगों को मेरी वीडियो थोड़ी कड़वी लगती है, मगर मुझे ना लप्पड़ चप्पड़ करके घी तेल लगाकर मुझे बात नहीं करने आता है। जो क्लियर होता है मैं क्लियर एंड कट बोलती हूँ, साफ सुथरा सामने बोलती हूँ, ठीक है। इसी वजह से शायद बहुत सारे लोगों को मेरी बातें अच्छी नहीं लगती है। यहाँ पे मैं आपको डंके की चोट पे बोल रही हूँ कि ये लप्पू टुचिन घूमने नहीं गया है, मिलने गया है, क्योंकि जगत दीदी के चैनल इंस्टाग्राम पे जाके देखो, वो एरोप्लेन में बैठकर इतना खुश होके गाना गा रही है कि मत पूछो। इधर से लप्पू टुचिन के चेहरे पे कोई भी गिला शिकवा, कोई शिकंस, कोई पछतावा नहीं है कि मेरी पत्नी इतना मेरे लिए परेशान हो रही है। अगर घूमने आना ही था तो अपनी बीबी के साथ में लेके आता, क्योंकि तुमसे ज्यादा डिप्रेशन में तो वो तुम्हारी पत्नी लग रही है। चौबीस साल की लड़की वो सब सह सकता है, मगर ये चालीस साल की बुढ़िया के पीछे ये इसका दिमाग खराब हो रखा है, इसका दिमाग खराब हो रखा है। ये आदमी ना कभी सुधरेगा नहीं, कभी नहीं सुधरेगा। जिंदगी भर मनीषा को दुख देगा, जिंदगी भर मनीषा को दुख देगा। और बोल रहा है कि मेरा दिमाग मतलब सही नहीं है, मूड सही नहीं है, इसलिए मैं घूमने आ गया था। अगर घूमने ही आना था तो दोनों पति पत्नी आता। तो पब्लिक को बेवकूफ मत बनाओ, पब्लिक इतना बेवकूफ नहीं है। यहाँ से साफ सुथरा पता लग रहा है कि वो हर एक चीज का हिंट डालता है सोशल मीडिया पे, लोगों तक पहुंचाता है, फिर कम्युनिटी डिलीट करता है। कल की वीडियो में क्या बोल रहा है कि लोग इस तरीके की बातें कर रहे हैं, लोग खुद ही इस तरीके का माहौल बना रहे हैं, अगर कुछ भी होता है तो ये सब रिएक्शन चैनल वाले की वजह से ऐसे हो रहा है। वाह, शर्म आना चाहिए, शर्म आना चाहिए। चुल्लू भर पानी में डूब के मर जाओ लप्पू टुचिन, तुम्हें शर्म आना चाहिए। इतना भी तुम्हारे अंदर गट्स नहीं है, पछतावा नहीं है कि मैंने एक लड़की का जिंदगी को बर्बाद किया है। वो तो विधवा थी ना, मगर तू तो शादीशुदा था ना, तेरे पास तेरे बगल में एक बीबी थी ना, फिर तेरा दिमाग कैसे फिसल गया, तेरा दिमाग कैसे फिसल गया? तू दूध पीता हुआ तू बच्चा था, तू चार साल का बेबी था कि दस साल का तू पढ़ने वाला स्टूडेंट था, तू क्या था क्या? तीस साल का है तू, तीस साल का, और बेवकूफ बना रहे बना रहा है सबको, पब्लिक को। अभी भी सुधर जा, अभी भी।
एक लड़की जो है चौबीस साल की लड़की इतना कुछ सह रही है, इतना कुछ सह रही है। और ये इधर जगत दीदी, जगत दीदी किस तरीके से आई थी लाइफ में कि लो मैंने शादी तोड़ दी, किस तरीके से मतलब बोल रही है कि लो मैंने शादी तोड़ दी। ये पब्लिक के लिए वीडियो थी, पब्लिक के लिए लाइव थी नहीं, स्पेशल ये लाइव लप्पू टुचिन के लिए ही था। लप्पू टुचिन को ये बोल रही है कि लो मैंने शादी तोड़ दी, यही चाहता था ना कि मैं शादी तोड़, यही चाहते थे ना कि शादी तोड़ दूं, लो मैंने शादी तोड़ दी, अपने से शादी तोड़ दी। अब खुश खुश तो तुम दोनों हो। सच में जगत दीदी ना इतनी बेशरम औरत है। आज ये मैंने इसका एक लाइव देखा, एक वीडियो देखा इस, जिसमें इसका एक फ्रेंड I है मिलने के लिए, किस तरीके से हंस मुस्कुरा रही है, जो कि कल तक वो अपनी बाल नोच रही थी, सब कुछ जानते हुए कि ये शादीशुदा मर्द है, फिर भी इसके पीछे पड़ी। पड़ने का तो छोड़ना, पड़ गई, चल भाई दिमाग फिसल गया। मगर अगर तुम्हें सब लोग मना कर रहे थे, सब लोग तुम्हें मना कर रहे थे, तो तुम मना क्यों नहीं हुई? मनीषा तुम्हारा तुमसे हजार बार बोली तुम मेरे पति से दूर हो जाओ, पति से दूर हो जाओ। ये बेशरम बोली कि मैंने राखी बांधा है, राखी बांधा है, सबको बोली कि राखी बांधा है, भाई बहन है। अपने भाई के गोद में क्यों नहीं सो, सो रही थी? अपने भाई के गोद में जब मनाली ट्रिप पे गए, गया था तो वो क्या बोल रही थी, मैंने मेरा भैया और भाभी जो है अभी नया नया शादी हुआ है ना, तो दोनों को मैंने अकेला छोड़ दिया है। मतलब इसका भैया और भाभी का दो मतलब नया नया शादी हुआ है, मगर सचिन और लप्पू टुचिन साथ में गया था तो वो कपल नहीं थे। मूव ऑन कर रही थी तो फिर सचिन के नाम का अंगूठी पहनने की इसकी जश्न क्यों चढ़े हुए थे, इसका भूत क्यों सवार था कि मैं सचिन तेरे नाम का अंगूठी पहनूंगा पहनूंगी। सचिन ने तुरंत पच्चीस हजार ट्रांसफर कर दिया। क्यों? यही मूव ऑन कर रही थी बेशरम औरत। ये दोनों से ये अपना दोस्तों मनीषा को रास्ते से हटाने के लिए जगत दीदी और लप्पू टुचिन प्लान बना रखा है। यहाँ पे बीबी जो है इसका इतना डिप्रेशन में है कि ये लप्पू टुचिन अकेले गया है घूमने के लिए, अपने माइंड को फ्रेश करने के लिए। क्या बोलता है कि अगर समय मिलेगा तो चल जाऊंगा घर, नहीं मिलेगा तो यहीं पे रह लूंगा होटल में। पैसे होटल फ्री में मिलते हैं, होटल फ्री में मिलता है, बिना रोकड़े का मिलता है, बिना पैसे के मिलता है। पाँच छः हजार से कम का होटल नहीं मिलता है, कितना भी कम तो तीन हजार।
तो यहाँ पे मैं एक सबूत और हिंट के साथ में बोलती हूँ कि एक तरफ ये गया है घूमने के लिए और एक तरफ जगत दीदी एरोप्लेन से आ रही है मिलने के लिए। ये कौन सा मूवी देखने गया है? कौन सा मूवी देखने गया है? इसका दिमाग सच में खराब है तो कौन सा मूवी देखने गया है? जिसका दिमाग खराब रहता है उसको मूवी नहीं देखा जाता, उसको डॉक्टर के पास जाया जाता है। और अगर वो इसकी दिमाग, इसका लाइफ इतना ही डिस्टर्ब चल रहा है, रियल में अपने आप को बदल रहा है, तो अपनी बीवी के साथ जाता घूमने के लिए। बोलते कि लाइफ में इतना उतार चढ़ाव पति पत्नी के बीच में आता है, तो जाते हैं कहीं घूमने के लिए, दिमाग को फ्रेश करने के लिए, भगवान का दर्शन करने के लिए, कोई तीर्थ यात्रा घूमने के लिए। ये टुचिन कहाँ गया है? मजनू साहब कहाँ गया है घूमने के लिए? ये गया है जगत दीदी से मिलने के लिए। जगत दीदी का वीडियो आपने देखा, अचानक से किस तरीके से इसके चेहरे पे इतना रौनक आ गया, इतना हंसता मुस्कुराता चेहरा, जो कि कल तक वो अपनी बाल नोच रही थी, आज वो ही इस तरीके से स्माइल कर रही है अचानक से एकदम, जिसे लग रहा है जादू की छड़ी घुमाया, सब कुछ सही हो गया। कुछ भी सही नहीं हुआ है। मनीषा को लोग सी बना रहे हैं, उल्लू बना रहे हैं। और जगत दीदी अभी भी पब्लिक से पूछती है, मैंने क्या गलत किया है, मैंने कुछ गलत किया है और मैं माफ़ी मांगती हूँ, अगर मैंने कुछ गलत किया है तो। आप सबको लगता है तो बेशरम चुल्लू भर पानी में डूब के मर जा। एक तरफ एक औरत जो है, चौबीस साल की लड़की जो है, इतना तड़प रही है, उसका हालत देख रही है बेशरम, दो साल से कंटिन्यू रुला रही है इसको, आंसू पे आंसू, आंसू पे आंसू, और ये औरत का हवस खत्म ही नहीं हो रहा है। इस औरत बेशरम जगत दीदी का हवस ही खत्म नहीं हो रहा, इतना इसके अंदर गर्मी भरा हुआ है। अगर घर गर्मी ही मिटाना था तो किसी और को खोज लेती। मनीषा सच में इतनी सुंदर है, इतनी सुंदर लड़की है, इतनी भोली लड़की है, वो अपने पति से इतना प्यार करती है, इतना प्यार करती है, मगर ये बेशरम घटिया इंसान को अपनी पत्नी का प्यार नहीं दिख रहा। ये चालीस साल की बुढ़िया के पीछे इसका दिमाग पागल हो गया है और गया है मूवी देखने के लिए। पब्लिक इतना बेवकूफ़ है, इतना उल्लू है, और कांड करके सोशल मीडिया को गंदा करे ये सब, पैसा छापे ये सब, रसमलाई खाए ये सब, और ब्लेम किसके ऊपर डाला जाएगा? रिएक्शन चैनल वाले, रिएक्शन चैनल वालों के वजह से ये सब हुआ है, क्योंकि इसके पास तो कोई प्रूफ नहीं है, क्योंकि ये, ये तो कम्युनिटी डालता है, डिलीट करता है, डालता है, डिलीट करता है। मगर बात जब इतना तक पहुंच जाएगी ना, तो बहुत सारे लोगों के पास स्क्रीनशॉट भी होते हैं, डाउनलोड वीडियो भी होता है, ठीक है। और यहाँ पे एक बात और मैं क्लियर कर दूँ, जगत दीदी छोटी छोटी बातों के लिए वो एक्शन लेती है, एफ आई आर करवाती है। जगत दीदी का पूरा इज्जत सोशल मीडिया पे धज्जियां उड़ गया।
इज्जत तो बचा ही नहीं, धज्जिया उड़ गया। मगर लप्पू टुचिन को ना ही कोई एफआईआर करवाया लप्पू टुचिन के ऊपर, ना ही कोई नोटिस भेजवाया, सिर्फ ऐसा ही नॉर्मल नोटिस कि कुछ नहीं बोलोगे इस मुद्दे पे, बस। कोई औरत का इज्जत सोशल मीडिया पे सरेआम उछाल दे तो सिर्फ इसको कुछ नहीं, कोई एफआईआर नहीं। यहाँ से पता लग रहा है कि ये दोनों का दिमाग मिला हुआ है और जानबूझ के ये सब दिमागी रूप से गेम खेल रहे हैं। एक बात और भी मैं पॉइंट को क्लियर कर दूं, यहाँ पे जगत दीदी के लिए एक ऑडियो लीक करवाया गया है। जगत दीदी के लिए एक ऑडियो लीक करवाया गया है। सुनते हैं कि जगत दीदी खुद बोल रही थी जगत हल्का के लाइव में कि जब जगत दीदी ये ऑडियो सुनी थी तो जगत दीदी बेहोश हो गई थी, बेहोश हो गई थी कि मेरे बारे में लोग ऐसे थ्रेसम करने के लिए सोच रहा है सचिन और ए, सुमित। तो इतना बड़ी बात, और ये ऑडियो में जगत दीदी का बेटी को भी घिसेटा गया है कि उसके बेटी इतना गंदा चीजों को, इतनी गंदी ऑडियो को कैसे बर्दाश्त कर दिया, क्यों नहीं एक्शन ले रही है। छोटा मोटा थंबनेल पे वो कंप्लेन कर देती है, इसको नोटिस भिजवा देती है, और इतना गंदा ऑडियो पे इसका मुंह पे ताला लगा हुआ है। क्यों लगा हुआ है मुंह पे ताला, आप कभी सोचे हैं? क्योंकि जगत दीदी ये सब चीजें जानबूझ के करवा रही है। ये ऑडियो जगत दीदी के ही पास था तो कोई तो करेगा नहीं, या फिर जगत दीदी के पास लीक हो, या फिर सचिन के पास लीक हो, या फिर ये हल्का दीदी के पास से लीक हो। तो सचिन तो क्लियर कर दिया कि मैंने इस ऑडियो को कोई मैं, मैंने तो नहीं किया। अब रहे दो लोग, तो या फिर जगत दीदी करे या फिर ये करे। और ये मर्ज किया हुआ ऑडियो है, मर्ज किया हुआ ऑडियो है। इस ऑडियो को कोई हाथ पैर नहीं है, ने हेलो ने बाय, हाय बाय कुछ नहीं, बस बीच में कट करके। और यहाँ पे एक मैंने मोनिका ग्रोवर जी का सुना है, बहुत ज़्यादा दुख हो रहा है कि मोनिका ग्रोवर जी अपने आप को ख़त्म करने की कोशिश करी है। सच में इतनी ये दबंग लेडी है, ऐसे कर सकती है? यहाँ पे हल्का जो है कुछ ऐसा षड्यंत्र करी है, क्योंकि इसका आदत है ऑडियो को मर्ज करके लोगों तक पहुंचाना। अब कुछ ऐसा एक ऑडियो सुनाई है जिसमें ये ग्रोवर मोनिका जी को नीचा दिखाने की कोशिश करी है कि मोनिका जी नेहा के साथ ऐसा करवाने वाली थी, कुछ ऐसा ही मैंने सुना।
अब उस ऑडियो के बेस पे मोनिका ग्रोवर ने तो डिलीट करवा दिया उस ऑडियो को, वीडियो को, मगर ये औरत इस तरीके की वीडियो दिखा रही थी, लोगों तक पहुंचा रही थी, क्योंकि इसका आदत है कि डीएम करो मैं आपको भेजूंगी, डीएम करो मैं आपको भेजूंगी। तो ये जो तैंतीस सेकेंड का जो ऑडियो लीक हुआ है, यही सबको भेज रही थी, डीएम में सबको भेज रही थी। और जगत दीदी और लप्पू टुची कभी नहीं सुधरेगा, मनीषा को धोखा देगा। अगर लप्पू टुचिन का दिमाग सही नहीं होता तो वो डॉक्टर के पास जाता, और अगर इस तरीके के बवालों से इसका दिमाग डिप्रेशन में हो गया था, परेशान हो गया था, उसको अच्छा सा फ्रेशनेस फील करना था तो अपनी पत्नी के पास पा, पत्नी के साथ लेके जाता। तो पत्नी को घर में रोता छोड़कर अकेले गया है मूवी देखने के लिए, पब्लिक को बेवकूफ़ बना रहा है। और इधर से जगत दीदी भी आ रही है एरोप्लेन में गाना गाते हुए। वाह रे वाह, पब्लिक इतना बेवकूफ़ है। सो गाइस, अपना ओपिनियन हमें कमेंट बॉक्स में दीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. अगर मेरी बातों से सहमत हैं तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा और अपना ओपिनियन, अपनी थॉट जो है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.